नमस्कार दोस्तों, <clears throat> आशा करता हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे और अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो गाइस, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक नया वीडियो कि ठेकेदार कैसे बने। तो दोस्तों, वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। आज हम बात करेंगे कि सरकारी सरकारी ठेकेदार कैसे बने। तो क्या-क्या होना चाहिए आपके पास सरकारी ठेकेदार बनने के लिए, ये मैं आपको बताता हूँ। आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए फ्रेंड्स, आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए और पैन कार्ड होना चाहिए, चार पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, एक हैसियत प्रमाण पत्र, जीएसटी पंजीकरण, अनुभव प्रमाण पत्र, डिजिटल सिग्नेचर, चरित्र प्रमाण पत्र और ई टेंडर पोर्टल पंजीकरण। ये सभी चीज़ें के बारे में विस्तार से आपको अपने आगे इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बन, वीडियो पर बने रहें और बिल्कुल भी स्किप ना करें। सबसे पहले आधार कार्ड। दोस्तों, आधार कार्ड आप से परिचित हैं आप सभी लोग, आशा करता हूँ सभी लोग परिचित होंगे, सभी के पास आधार कार्ड होगा। यदि आधार कार्ड आपके पास नहीं है तो आप नज़दीकी आधार कार्ड सेंटर पर जाकर अपना आधार कार्ड आसानी से बनवा सकते हैं। पैन कार्ड, दोस्तों पैन कार्ड पहले जो जिनकी आय होती थी उन्हीं को, उन्हीं के पास मांगा जाता था, उन्हीं उन्हीं के पास होता था। मगर अब ये जो है अनिवार्यता कर दी गई है, सभी के पास पैन कार्ड आपका जहाँ भी खाता होगा उसमें लगा लगाया जाता है। तो ये पैन कार्ड भी बहुत आसानी से बन जाता है। आयकर विभाग के विभाग में आप इसको अप्लाई कर सकते हैं और इसे बनवा सकते हैं। दोस्तों, ठेकेदारी जो बनते हैं ये बहुत ही मतलब इजी है, आप इससे बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं। मैं आपको एक दिलचस्प बात ये बताने वाला हूँ कि जितने भी आप देखिए कि जो मंत्री हैं या एमएलए हैं, वो इतने बड़े-बड़े पद ले लेते हैं, तो वो पहले ठेकेदार ही थे वो। मतलब ये समझ लीजिए एट्टी परसेंट जो हैं ये पैसा जो है ठेकेदारी से कमाया है इन्होंने, और जो ये बड़े-बड़े एमएलए बन गए हैं इसके बाद। तो अगर आप भी ये पैसा कमाना चाहते हैं कम लागत में, आप जो है बहुत सारा यश और कीर्ति स्थापित करना चाहते हैं, तो ये बहुत ही सरल माध्यम है और इसमें किसी विशेष योग्यता की भी आवश्यकता नहीं होती है। तो इसीलिए आप बने रहिए मेरे साथ वीडियो पर और एक-एक बात को ध्यान से सुनिए, तो आपको इन सभी बातों का पता चलेगा। और चरित्र प्रमाण पत्र, दोस्तों चरित्र प्रमाण पत्र कार्यालय जिला मजिस्ट्रेट में बनाया जाता है और इसमें इसमें आपका चरित्र कैसा है, मतलब आपकी कोई आपराधिक मामला तो नहीं है या आपराधिक प्रवृत्ति के आप तो नहीं है, ये जस्टिफाई किया जाता है और ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। और बहुत तरह के एजेंट वहाँ पर कचहरी में मजिस्ट्रेट कार्यालय के आसपास रहते हैं, उनसे आप संपर्क करेंगे और ऑफिसेज भी हैं जहाँ पर ये बनाए जाते हैं। दोस्तों हैसियत प्रमाण पत्र भी जैसे चरित्र प्रमाण पत्र बनता है, वहीं कार्यालय जिला मजिस्ट्रेट द्वारा ये भी बनाया जाता है। आप जिला मुख्यालय पर पहुंचकर ये दोनों P W D T five और P W D T four जो मैंने इससे पहले वाली स्लाइड में आपको बताया है, आप वहां पर जाकर आसानी से बनवा सकते हैं। दोस्तों डिजिटल सिग्नेचर क्यों चाहिए होता है, कब चाहिए होता है और कैसे बनता है, मैं बताता हूँ। डिजिटल सिग्नेचर आप जब आपकी फर्म रजिस्टर हो जाएगी, आप ठेकेदार बन जाएंगे, तो आपको ऑनलाइन अपनी जो निविदा होती है, जो आपके रेट्स होते हैं, वो ऑनलाइन आपको अप्लाई करने पड़ते हैं। आपको अपना एक्सपीरियंस भी ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ता है वेबसाइट पे जाकर। तो आपका वहाँ पर डिजिटल सिग्नेचर चाहिए होता है, जिससे कि आप अपने उस जो रेट आपने दिए हैं वो वेरीफाई कर सकें। तो इसके लिए ये डिजिटल सिग्नेचर चाहिए होता है। मतलब ये बाद की बात है, जब आपको मतलब आप ठेकेदार बन जाएंगे उसके बाद की बात है, मगर ये भी आपको चाहिए होगा, इसलिए मैंने इसे इंक्लूड कर लिया है। Registration form for class two digital certificate. और सबसे पहले आप क्लास टू में ही रजिस्टर करेंगे। जब आप क्लास टू में एक्सपीरियंस ले लेंगे उसके बाद जाकर आप क्लास थ्री में रजिस्टर करा सकते हैं। तो दोस्तों इसका फॉर्म भी मैंने इसके साथ थोड़ा सा शेयर किया हुआ है और इसमें जितने भी फॉर्म मैं दिखा रहा हूँ इनका सबका लिंक जो है मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, तो आप वहाँ से इनको डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से इनको उनकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो ई टेंडर पोर्टल पंजीकरण ये भी तभी चाहिए होता है जब आप ठेकेदार बन जाते हैं। तो इसमें आपको जो ई टेंडर पोर्टल है उस पर जाकर पंजीकरण कराते हैं और पंजीकरण कराने के लिए आपके पास एक फॉर्म होना चाहिए, जिस तरीके से आप मेरी स्लाइड पे देख पा रहे हैं। तो इस ये भी आपको वहीं से आसानी से मिल जाएगा मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। शर्तें क्या होनी चाहिए कि आप ठेकेदार बन जाएं? तो शर्तें होनी चाहिए आपराधिक प्रवृत्ति के आप व्यक्ति बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। और क्योंकि क्या होता है कि वो धमकाते हैं जब निविदा डाल दी जाती है कि भाई वो अपना रसूख का और जो अपनी आपराधिक छवि है उसका इस्तेमाल करते हैं और डरा धमका के टेंडर लेने की कोशिश करते हैं। तो इसीलिए ये व्यवस्था रखी गई है। इसीलिए आपसे चरित्र प्रमाण पत्र भी मांगा गया है कि आपके खिलाफ कोई आपराधिक मुकदमा किसी भी न्यायालय में ना हो। तो चरित्र प्रमाण पत्र जैसा आप मैंने अपनी आने वाली स्लाइड में पीछे वाली स्लाइड में बताया, T T P W D T four जिसे हैसियत प्रमाण पत्र कह, चरित्र प्रमाण पत्र प्रमाण पत्र कहते हैं, और P W D T five जिसे हैसियत प्रमाण पत्र कहते हैं। हैसियत प्रमाण पत्र दोस्तों आप समझ सकते हैं ये जैसे इसके नाम से ही जाना जाता है, पता चल रहा होगा आपको कि ये किसी आपकी हैसियत की, आपकी फाइनेंशियल कैपेबिलिटीज़ कितनी है, आपके पास कितनी मकान है, प्लॉट हैं, और क्या चीज़ है आपके पास, उसकी ये जानकारी ब्यौरा आपको देना होता है। इसके हिसाब से ही आपको जो है उतने की लागत के ही काम मिलते हैं। जैसे मान लीजिए आपके पास दो लाख की आपकी फाइनेंशियल कैपेबिलिटीज़ है, आपके पास दो लाख रुपए का कोई प्लाट प्लॉट है, तो आपके दो लाख रुपए तक के काम में आप अप्लाई कर सकते हैं, आप ले सकते हैं उनको। फिर अगर आपके पास चार लाख है आपकी हैसियत, तो आप चार लाख तक के काम ले सकते हैं। इसीलिए ये कितने लाख तक के आपके पास हैसियत होनी चाहिए उस हिसाब से आपको काम मिलता है, इसीलिए मांगा जाता है। और एक स्व स्व घोषणा पत्र होता है P W D T six, और ये मैं अपने आने वाली स्लाइड में बताऊंगा दोस्तों। ये और ये P P W D T six ये घोषणा पत्र देखो इसमें लिखा हुआ है। और ये कुछ नहीं, ये जो मैंने मैटर इसमें दिखाया है वो आपको सौ रुपये के शपथ प्रमाण पत्र, शपथ पत्र पे देना पड़ेगा। और इसी का बस इसमें अपना नाम पता भरकर और अपनी जानकारियाँ भरकर और नोटरी से दस्तखत करा के और जो है इसको बनाया जा सकता है। बहुत ही सिंपल है दोस्तों। अब जब सब ये कागज़ आपके पास उपलब्ध हो जाएंगे तो फिर आप क्या करेंगे, जब आपके पास ये सभी दस्तावेज आप बनवा लेंगे, फिर उसके बाद आप एक्सियन का जो आपका जो ज़िला है, कहीं आप देखिए कि वहाँ PWD का ऑफिस कहाँ है जहाँ पर एक्सियन बैठते हैं। एक्सियन जहाँ बैठते हैं वहाँ पर आपको जाना है। वहाँ पर आपको टेंडर बाबू एक रहते हैं, उनका बस यही काम होता है कि टेंडर के लिए registration करना, ठेकेदारों का registration करना। तो आप वहाँ पे जाएंगे, उनसे संपर्क करिए और उनको अपने सारे डॉक्यूमेंट्स दीजिए। उनकी कुछ नॉमिनल फ़ीस होती है registration की, वो भी आप दीजिए और जो है आपका registration हो जाएगा। अब P W D four five six तो मैंने आपको बता दिया। इसके बाद P W D T one, P W D T two और P W D T three, ये इसके बारे में ये कब चाहिए होता है, ये आपको टेंडर अप्लाई करने करते समय चाहिए होता है। वो टी डब्ल्यू फोर फाइव और सिक्स आपको पहले चाहिए, जब मतलब पंजीकरण के समय चाहिए आपको, जब ठेकेदार बनना है आपको तब चाहिए। और T one, T two, T three आपको कब चाहिए, उसके बाद चाहिए होता है जब आप अप्लाई करते हैं किसी टेंडर को। तो इसमें क्या होता है कि ये प्रपत्र चालीस लाख रुपए तक की धनराशि के लिए T P W D T one चाहिए होता है। चालीस लाख से अधिक की धनराशि के कार्य कार्य निर्माण परियोजनाओं के लिए उपयोग में लाए जाने के लिए P W D T two form चाहिए होता है और P W D T three form चाहिए होता है आपको सप्लाई ऑर्डर के लिए। जैसे आपको कहीं सड़क बनानी है तो आपको उसमें बिटुमिन चाहिए, जो काला काला सरफेस आप सड़क पे देखते हो ऊपर, उसे जैसे आप तारकोल या कोलतार जो भी कहते हैं आप, उसके लिए तो आपको वो उसका सप्लाई आपको करना है। तो कहीं से सब कहाँ से सप्लाई करेंगे, क्योंकि वो उस राज्य में उपलब्ध नहीं है तो आपको बाहर से लाना पड़ेगा। तो आप उपलब्ध करा सकेंगे उस कार्य के लिए। इस, इसका ये जो आपको एक घोषणा पत्र देना पड़ता है, एक फॉर्म देना पड़ता है, इसको P W D T three कहते हैं। तो दोस्तों इसके भी लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगा, आप वहां से जाके इनको भी कलेक्ट कर सकते हैं।
फिर आप जब आप ठेकेदार बन जाएँगे दोस्तों तो आपको काम कौन देगा? ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि आपको काम करने के लिए संपर्क किससे करना पड़ेगा। तो देखो, सहायक अभियंता जो दो लाख तक की धनराशि तक के कार्य आपको दे सकता है, डायरेक्ट दे सकता है, बिना ऑनलाइन नोटिफिकेशन के दे सकता है। और जो है अधिशासी अभियंता जो चालीस लाख तक की धनराशि तक के कार्य दे सकते हैं। अधीक्षण अभियंता <clears throat> मतलब सुपरिंटेंडिंग इंजीनियर ये आपको एक करोड़ तक की धनराशि के कार्य दे सकते हैं। और मुख्य अभियंता आपको एक करोड़ से अधिक के कार्य की करने वा, कर, लागत वाले कार्य दे सकते हैं। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें जो अधिशासी अभियंता, अधीक्षण अभियंता, मुख्य अभियंता, इनके जो भी कार्य होंगे वो सब ऑनलाइन होंगे, उन पे ऑनलाइन आपको अप्लाई करना पड़ेगा। मगर जो सहायक अभियंता के जो दो लाख रुपए के कार्य हैं वो आपको ऑनलाइन अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। आप एक अच्छे गुड विल अगर आप रखते हैं तो आप डायरेक्ट उनसे ले सकते हैं। और मगर प्रक्रिया उनकी भी वही रहेगी कि तीन चार निविदाएँ उनको लेनी पड़ेगी और उनसे जो है उसमें वो न्यूनतम किसकी न्यूनतम कौन है उसमें जो कम रेट पे करने को तैयार है वो उससे करवा सकते हैं। मगर इसमें ऑनलाइन की अनिवार्यता नहीं रहेगी। तो, तो साथियों, आपके लिए जो सबसे स्टार्टिंग में होना चाहिए वो दो लाख रुपए तक की धनराशि वाले कार्य के लिए आप registration कराइए और अपने जीवन को सफल बनाइए। और मेरी आशा है कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, पूरा प्रोसीजर समझ में आया होगा। यदि इसके बाद भी आपके कोई कमेंट हैं या कुछ और पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जाइए, लिखिए, मैं अलग से उस पर वीडियो बनाकर आपको अवगत कराऊंगा। धन्यवाद। और साथियों, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाइए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपको सुन, मेरे मेरे को सुनने के लिए। धन्यवाद।